हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आपका फिर से नई वीडियो में। दोस्तों आज की वीडियो में हम देखने वाले हैं हिंद महासागर में भारत की केंद्रीय स्थिति से इसे किस प्रकार लाभ प्राप्त हुआ है। तो चलिए दोस्तों देख लेते हैं। दोस्तों हिंद महासागर जो कि पश्चिम में यूरोपीय देशों और पूर्वी एशियाई देशों को मिलाता है। दोस्तों भारत को केंद्रीय स्थिति प्रदान करता है। दोस्तों दक्षिण का पठार हिंद महासागर में शीर्षवत फैला हुआ है और दोस्तों पश्चिमी एशिया, अफ्रीका और यूरोप के देशों के साथ साथ पूर्वी एशिया के देशों से भी पूर्वी तट के माध्यम से निकटवर्ती संबंध बनाए हुए हैं। हिंद महासागर में किसी भी देश की तटीय सीमा भारत जैसी नहीं है। दोस्तों भारत की दोस्तों दोस्तों इसी महत्वपूर्ण स्थिति के कारण इसका नाम हिंद महासागर रख, रखा गया है। दोस्तों भारत का विश्व के देशों के साथ संपर्क युगों पुराना है दोस्तों, परंतु यह संबंधी दोस्तों यह संबंध समुद्री जलमार्गों की अपेक्षा भूभागों से होकर था। दोस्तों इन मार्गों से प्राचीन समय से विचारों और वस्तुओं का आदान प्रदान होता रहा है और दोस्तों इसी प्रकार उपनिषदों के विचार, रामायण तथा पंचतंत्र की कहानियाँ, भारतीय अंक एवं दशमलव प्रणाली आदि विश्व के विभिन्न भागों तक पहुँच सके। दोस्तों मसाले, मलमल आदि कपड़े तथा व्यापार के अन्य सामान भारत से विभिन्न देशों को ले जाए जाते थे। इसके विपरीत यूनानी स्थापत्य कला तथा पश्चिमी एशिया की वास्तुकला के प्रतीक मीनारों तथा गुंबदों के प्रभाव हमारे देश के विभिन्न भागों में देखा जा सकता है। तो दोस्तों आशा करता हूँ आप लोगों को वीडियो पसंद आएगी। वीडियो पर हमें लाइक शेयर करना, चैनल पर चैनल सब्सक्राइब जरूर कर लेना। चलिए दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक तब तक के लिए नमस्कार।